Hello and welcome my beautiful stars. मैं आपकी होस्ट आप सभी का मेरे चैनल stars mystique enchantress पर दिल से welcome करती हूँ। तो गाइज आज मैं आप सभी के लिए पिक कार्ड रीडिंग्स लेकर आई हूँ, जो कि वीकली एनर्जी चेक हम जानेंगे आपके पर्सन की करंट थॉट्स एंड फीलिंग्स आपको लेकर इस हफ्ते किस वे में प्रोसीड होंगी, तो यही हम जानेंगे गाइस। तो बने रहिए मेरे इस वीडियो पर, और अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो आप सभी का दिल से स्वागत है guys. Please do subscribe to this channel and hit the bell notification to get the updates from this channel. तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस रीडिंग्स की तरफ। जैसे कि यहाँ पर आप तीन ग्रुप्स देख सकते हो guys, with the different shapes of the candles. Just sit back and relax, और जो भी आपको सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट करे, group one, group two, group three, उस ग्रुप को आप सेलेक्ट कर सकते हो गाइस। तो आप इस वीडियो को पॉज भी कर सकते हो while selecting the group. Alright, welcome group one. तो आपके पर्सन की एनर्जीज यहाँ पर क्या कहती हैं, जैसे कि आप कार्ड्स में देख सकते हो, ignite your life and the journey. तो इन एनर्जीज के साथ it's a strong vibe here के आपने इस पर्सन से हो सकता है वॉक अवे किया है, लेकिन इस पर्सन ने आपको बहुत ज़्यादा हो सकता है एडमायर किया है अपनी लाइफ में। एक ऐसी जगह इन्होंने शायद आपको दी होगी जहाँ पर आप इनके लिए एक इंस्पिरेशन रहे होंगे, और आपके इनकी लाइफ में आने के बाद से इनकी life three sixty degree change हो गई होगी, और इनका एक स्पिरिचुअल जर्नी स्टार्ट हुआ आपके आने के बाद से। You are that person जो कि इनके लिए एक स्पिरिचुअल गुरु है, एक स्पिरिचुअल गाइड है, ऐसा कह सकते हैं। ओके, तो आपने इनकी जो एक परसेप्शन थी लाइफ को लेकर वो हो सकता है आपने चेंज कर दी, और आपने इनको एक बेटर वर्जन दिया है। एंड मोस्ट ऑफ you इस पर्सन से हो सकता है आपने एक डिस्कनेक्ट बनाया होगा, आपने इस पर्सन से एक सेपरेशन लिया होगा, क्योंकि पास्ट इवेंट्स में इस पर्सन ने आइदर आपके साथ एक रॉन्ग वे में बिहेव किया था, या फिर मैं ऐसा कह सकती हूँ कि, कि कोई थर्ड पार्टी या कार्मिक सिचुएशन ने यहाँ पर आप दोनों को सेपरेट करवाया, एक कन्फ्लिक्ट हुआ होगा। लेकिन इस पर्सन की एनर्जीज आपको लेकर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हैं। मैं ऐसा कह सकती हूँ ना कि this person really needs you and इनकी लाइफ आपके बगैर एक अधूरी सी ज़िंदगी है। हो सकता है इन्होंने आपको uh, कहा भी होगा, बताया भी होगा कि आप इनके लिए क्या मायने रखते हो। You are that person जो इनके लिए एक इंस्पिरेशन है, एक लाइट है। इनकी इनकी लाइफ आपके आने के बाद से हो सकता है बदल गई। जर्नी वाली एनर्जी से यही कह सकती हूँ कि आपने इनको दिशा दिखाई है, इनकी ज़िंदगी की प्रॉपर डायरेक्शन आपने इनको शो की है। अदरवाइज अब तक भी ये जिस भी पाथ पर बने हुए थे, that was either not serving for them, या फिर वो जो लाइफ थी वो बहुत ही एक डिफरेंट लाइफ थी, वो एक इनकी कार्मिक सिचुएशन रही होगी। आपने इनको ज़िंदगी जीने का तरीका सिखाया होगा, you know, तो that kind of a personality you are. आप एक एग्जाम्पल हो इस पर्सन के लिए, एक आइडल की तरह ये आपको मानते हैं और बहुत यहाँ पर क्लियरली शो भी हो रहा है। इन कार्ड्स को क्लैरिफाई करते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप कार्ड्स में देख सकते हो Queen of Cups, the Justice, Knight of Swords and Seven of Cups. तो गाइस यहाँ पर it is been really very clear कि आपने इनसे वॉक अवे किया है और आप इनके लिए एक ऐसे पर्सन रहे होंगे जो आपने एट टाइम्स इनके टूवर्ड्स एक अंडरस्टैंडिंग भी रखी, अनकंडीशनैलिटी भी रखी और इस पर्सन को आपने बहुत सारी स्पिरिचुअल चीज़ें आपने इन्हें सिखाई होंगी। इस पर्सन के लिए आप एक हीलर से कम नहीं हो। इनके बहुत सारे चाइल्डहुड ट्रॉमास कह लो या फिर कुछ ऐसे वुंड्स जहाँ से ये कभी खुद को हील नहीं कर सकते थे, आपने इनको हीलिंग दी। क्योंकि यहाँ पर जस्टिस वाली एनर्जीज आई हैं, इस पर्सन ने आइदर आपके साथ इमेच्योरली बिहेव किया या फिर इस पर्सन ने जाने अनजाने में आपके साथ कुछ अनफेयरनेस रखी या फिर आपके साथ यहाँ पर एक इनजस्टिस रखा गया। बहुत लोगों के लिए एक कार्मिक एंगल हो सकता है, यानी कि इस पर्सन के साथ आपका कोई कर्मा जुड़ा हुआ हो, पास्ट लाइफ का कोई कर्मा या फिर इस जन्म में कोई कर्मा आप लोगों का इस पर्सन के साथ आइदर जुड़ा हुआ था, इसलिए ये जो भी एक पेनफुल सिचुएशन आप दोनों ही के बीच में बनी हुई थी, it is the main cause के आप दोनों के बीच में कोई कार्मिक सिचुएशन बन रही होगी। अगर हमारी किसी के साथ आ, कोई कार्मिक सिचुएशन रहती है तो it doesn't mean that कि वो हमारे कार्मिक पार्टनर हैं और वो हमारे साथ कुछ गलत करने के लिए आए हैं। It is just that कि पिछले जन्म में या फिर इस जन्म में आपने इस पर्सन के साथ आइदर कुछ अनफेयर वे में बिहेव किया होगा, जिसके चलते ये आपकी लाइफ में कम बैक करते हैं आपको वो एक पे बैक करने के लिए, जैसे कि एक कर्मा रिटर्न करने के लिए, you know it is just the return of the karma. तो जब कभी भी आपके साथ ऐसी कोई सिचुएशन हो जाती है तो ये समझ लीजिएगा गाइस कि वो पर्सन गलत नहीं है या फिर वो सिचुएशन गलत नहीं है, it is just that आपका कोई कर्मा हील हुआ है या फिर आपका कोई कर्मा बैलेंस हुआ है, जिसके चलते आपको वो पेन उठाना पड़ा या फिर आपको एक हार्डशिप सेंस करनी पड़ी। इस पर्सन की एनर्जीज आपको लेकर बहुत ही ज़्यादा ड्रीमी एंड uh, मैं कह सकती हूँ ना कि this person is really very passionate about you. ये आपकी तरफ हर वो एक अप्रोच uh, रखना चाहेंगे जहाँ से ये आइदर आपको मना लें, क्योंकि इस पर्सन को शायद आप Let in होने नहीं दे रहे हो। अपनी लाइफ में इस पर्सन को शायद आप दोबारा से वापस आने नहीं दे रहे हो। इस पर्सन को एक दोबारा से शायद आप चांस नहीं देना चाहते। हो सकता है इन्होंने पास्ट इवेंट्स में आपका दिल दुखाया था या फिर आपके साथ बहुत ही ज़्यादा अनफेयर हुए थे, और यही मैंने आपको बताया इनके साथ आइदर आपकी कोई कार्मिक सिचुएशन जुड़ी होगी, लेकिन this person respects you a lot. You know, इनको भी पता है कि पास्ट इवेंट्स में इनसे कुछ मिस्टेक्स हो गई थी, आपके साथ इन्होंने अनफेयर वे में बिहेव किया था, लेकिन this person loves you a lot और ये ट्वेंटी फोर सेवन आपके बारे में सोचते रहते हैं और मे बी मेंडिंग सिचुएशंस के बारे में सोचते रहते हैं। ये आपके टुवर्ड्स कोई एक्शन लेना चाहते हैं, लेकिन जैसे कि मैंने कहा यहाँ पर कुछ ब्लॉकेजेस हैं। इस पर्सन को शायद आपकी तरफ आने का कोई प्रॉपर सा रास्ता नहीं मिल रहा है, या फिर आपने इस पर्सन को लिटरल वे में ब्लॉक किया होगा। But but this person is really hoping कि ये कभी तो आपको मना ले, कभी तो इन सारी सिचुएशंस को ये मेंड कर लें और कभी तो ये आपको एक जस्टिस uh, दे सकें, एक फेयरनेस आपके साथ रख सकें, आपसे इवन माफ़ी मांग सकें, you know इस कनेक्शन में एक दोबारा से चांस हासिल कर सकें uh, और आपको मना सकें। ये maybe they are trying really very hard. अगर आपको पता है कि ये पर्सन uh, जितनी भी एफर्ट्स रख रहे हैं तो maybe you guys are already knowing कि ये पर्सन सच में आपको एडमायर करते हैं। ओके? अब देखते हैं कि ये हार्ट स्पेस पर क्या फीलिंग्स रखते हैं आपको लेकर। जैसे कि यहाँ पर आप कार्ड्स में देख सकते हो guys, ten of swords, the hanged man and five of pentacles. तो जब से आप इनके ज़िंदगी से वॉक अवे हुए हो, एक एंडिंग आपने यहाँ पर रखी है, तब से लेकर आज तक इन्होंने शायद जीना छोड़ दिया है। मैं ऐसा कह सकती हूँ कि इनकी ज़िंदगी रुक सी गई है। Maybe they are feeling left out in the cold और इनको अप, अपनी लाइफ में कुछ भी अच्छा नहीं लगता। They have just making themself a hanged man, जहाँ पर ये सिर्फ इंतज़ार कर रहे हैं कि कभी तो आप इनकी लाइफ में एक कमबैक रखें और इन सारी सिचुएशन को रिजॉल्व करें और इन्हें मौका दें कि ये आपको मना सकें और आपके लिए कुछ कर सकें। Maybe they are seeking that opportunity. और लिटरल वे में भी देखा जाए, अगर आपने इनके साथ एक सोशल मीडिया पर कनेक्ट रखा होगा तो वहाँ पर ये आपसे कम्युनिकेशन रखने का ट्राई कर रहे होंगे, या फिर दूसरा कोई मीडियम है म्यूचुअल फ्रेंड्स द्वारा, या फिर कहीं से आपके साथ एक कम्युनिकेशन रखने की कोशिश कर रहे हैं। मे बी आपको ये शायद पता भी होगा गाइस, लेकिन फिर भी आप यहाँ पर कोई अप्रोच नहीं रखना चाहते। मे बी जो भी इवेंट्स हुए हैं वो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा पेनफुल रहे होंगे।
इस पर्सन का प्यार भी शायद आपको नज़र आता होगा। इस पर्सन की तरफ से आपको वो सारे अप्रोचेस देखने को मिलते भी होंगे, आपको सब पता होगा, आपने भी इन पर एक नज़र बनाकर रखी होगी। आपको पता है ये पर्सन आपके लिए एक, they are really craving for your energies. आपको पता है कि ये आपसे भले ही कोई कमिटमेंट वगैरह की डिमांड तो नहीं रख रहे हैं, लेकिन एटलीस्ट इनको आपकी वो सूदिंग एनर्जीज चाहिए। मैंने जैसे कि कहा, आप इनके लिए एक हीलर हो, आप इनके लिए एक इंस्पिरेशन हो, एक एनलाइटनमेंट हो। आपके बगैर इनकी ज़िंदगी शायद अधूरी है। मैंने आपको शुरुआत में ही बता दिया था, इस पर्सन की एनर्जीज आपको लेकर बहुत ही ज़्यादा एक एडमायरेशन में बनी हुई हैं। They really appreciate your spiritual level, या फिर एक जो एनर्जी लेवल है आपका, आपकी जो आपका जो ऑरा है, वो उन सारी चीज़ों को बहुत ही ज़्यादा क्रेव करते हैं या फिर एडमायर करते हैं और आपके साथ एक एनर्जी एक्सचेंज में आना चाहते हैं, क्योंकि इनको सच में एक हीलिंग मिलती है। इस पर्सन का ज़रूर होना हो आपके साथ एक पास्ट लाइफ कनेक्शन होगा और आपके बगैर ये पर्सन अपनी लाइफ में अपनी दिशा खो बैठते हैं। मतलब इनको समझ में नहीं आता कि वेयर टू गो। अब तक भी इन्होंने एक पेनफुल लाइफ देखी होगी, इनकी लाइफ एक the best version of the life इन्होंने शायद नहीं जिया होगा, लेकिन जब आप इनकी लाइफ में आए, इनको एक जीने का मोटिवेशन मिला, जीने का एक मकसद मिला। उस वक्त से हो सकता है इन्होंने ज़िंदगी को देखने का जो एक नज़रिया था वो बदल लिया होगा और अब आपके बगैर ये अपनी ज़िंदगी में कुछ भी हैप्पीनेस शायद सेंस नहीं करते। इसीलिए फाइव ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जीज एंड हैंगमैन की एनर्जीज में ये बने हुए हैं। Without you they are just nothing guys. इनको ऐसा लगता है कि आपका इनकी लाइफ में कम बैक करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अब देखते हैं what can be the outcome here. तो जैसे कि यहाँ पर आप कार्ड्स में देख सकते हो guys, six of cups, ace of wands and ten of cups. तो इन एनर्जीज का मीनिंग यही है कि they will still try, like ये गिव अप नहीं करेंगे, आपको मनाने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे, एटलीस्ट आपके साथ एक रिकन्सिलेशन में आ सकें, ज़्यादा कुछ ना सही आपसे ये एटलीस्ट एक फ्रेंडशिप में तो आ सकें, क्योंकि यहाँ पर सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जीज हैं। आपके साथ एक फ्रेंडशिप भी इनके लिए एक टेन ऑफ कप्स की एनर्जी से कम नहीं। इसका मतलब ये कि अल्टीमेट हैप्पीनेस हो आप इनके लिए। अगर आप भले ही किसी भी वे में इनके साथ एक एनर्जी एक्सचेंज में आ जाओगे तो इनके लिए इतना ही काफ़ी है। With the ace of wands energies maybe they will still try, आपके साथ एक फ्रेश स्टार्ट रखने की कोशिश करेंगे, आपको हर पॉसिबल वे से मनाने की कोशिश करेंगे, आपके साथ एक रिकन्सिलेशन में आना चाहेंगे गाइस, लेकिन it is really up to you. तो अब देखते हैं कि what is universe is suggesting you, इस सिचुएशन में आपको एग्जैक्टली क्या करना चाहिए। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए सजेशन आई है guys, either by the universe या फिर आपके स्पिरिट गाइड्स की तरफ से।
Problems that have held you back are being cleared, we are monitoring it. तो जिन प्रॉब्लम्स की वजह से इस पर्टिकुलर से सिनेरियो में अगर आपको लग रहा है कि आप स्टक हो, आप हेल्ड बैक किए गए हो, तो उन सारी प्रॉब्लम्स को यूनिवर्स और आपके स्पिरिट गाइड्स एक रेजोल्यूशन की तरफ लेकर जा रहे हैं। वहाँ पर सारी चीज़ें आप लोगों के लिए क्लियर हो जाएंगी और अगर आपको कुछ डाउट्स हैं या प्रॉब्लम्स हैं वो वो आप लोगों के लिए क्लियर कर दी जाएंगी, क्योंकि उन सारे प्रॉब्लम्स पर और उन सारी सिचुएशंस पर यूनिवर्स की एक मॉनिटरिंग है और आपके स्पिरिट गाइड्स भी उन सारी चीज़ों को मॉनिटर कर रहे हैं। तो आपको यहाँ पर ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप एक एनर्जेटिक वे में इस पर्सन के साथ एक कमबैक रख सकते हैं तो ज़रूर आपको आगे प्रोसीड होना है और जो बाकी अदर प्रॉब्लम्स हैं उन सारे प्रॉब्लम्स को आप यूनिवर्स पर रिलीज कर सकते हो, because universe is there to monitor it and to clear that path ahead for you. Okay guys, तो आप लोगों के शिफ्ट में आज के लिए इतना ही था। अगर ये शिफ्ट आप लोगों के साथ रेजोनेट कर रहा है तो मेरे इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा guys. See you soon guys, तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिए। Stay positive, stay safe, God bless you all, take care, bye bye. Welcome group two. तो आपके पर्सन की यहाँ पर एनर्जीज के लिए कार्ड्स आए हैं। Be open to the flow and the thinking man. तो इन एनर्जीज से एक चीज बहुत ही ज्यादा क्लियर है गाइस कि यहाँ पर एक सेकेंड चांस बनता है। मतलब आइदर आप इस पर्सन से एक सेकेंड चांस सीक कर रहे हो, मतलब आप दोनों के बीच में अगर एक नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन चल रहा है और वजह ऐसी कुछ रही होगी कि आपसे कुछ मिस्टेक्स हो गए थे या फिर इनसे कुछ मिस्टेक्स हो गए थे, तो उन सारी चीज़ों को रिजॉल्व करने के लिए आप दोनों ही को एक सेकेंड चांस चाहिए इस रिलेशनशिप को दोबारा से एक you know एक नई फ्रेश स्टार्ट देने के लिए, एक न्यू बिगनिंग यहाँ पर रखने के लिए आप दोनों ही एक दूसरे से शायद एक चांस मांग रहे होंगे। बट यहाँ पर आपके पर्सन की एनर्जीज the thinking man वाली बन रही है। Maybe they are still not ready, क्योंकि जो भी पास्ट इवेंट्स रहे होंगे वहां पर कुछ चीजें इस वे में शायद बिगड़ गई थी कि इनको वहां से एक कमबैक लेने में शायद टाइम लग रहा होगा। Maybe they are inspecting something या फिर trying to figure out the things, पता करने की कोशिश कर रहे होंगे। uh, अगर इनको यूनिवर्स की तरफ से साइंस एंड सिंक्रोनिसिटी सेंस भी हो रही है तो फिर भी एक सेकेंड थॉट रख रहे हैं वहाँ पर।
अगर यहाँ पर कुछ दूसरे लोग भी इन्वॉल्व हैं, फॉर एग्जांपल कोई म्यूचुअल लोग, एक थर्ड पार्टी सिचुएशन कह सकते हो, जो आप दोनों के इस कनेक्शन को मेंड होता हुआ शायद नहीं देख सकते, ऐसे लोग यहाँ पर अगर इन्वॉल्वमेंट रखते हैं, या फिर इनकी कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन है जहाँ से इनको एक डिसीजन मेकिंग में आना पड़ सकता है कि आइदर this way या that way नहीं जाना पड़े। दो रास्ते इनकी लाइफ में होंगे तो एक रास्ते पर चलने के लिए दूसरे रास्ते को कम्प्लीटली छोड़ देना पड़ सकता है। तो maybe they are figuring out the things, ये पता करने की कोशिश कर रहे हैं कि इनको एग्जैक्टली uh, क्या चाहिए, किस रास्ते पर इनको प्रोसीड होना है। uh, अगर ये आपका रास्ता चूज करते हैं तो मे बी ये श्योर नहीं है due to so many reasons, जो भी पास्ट में हुआ था उन बातों को लेकर इनको एक श्योरिटी नहीं मिल रही कि अगर मैं ये रास्ता चूज करता हूँ तो मुझे कितना सक्सेस मिल सकता है, या फिर क्या चांसेस हैं कि ये जो रिलेशनशिप है ये ग्रो होगा या फिर आ, ये एक सक्सेसफुल ऑम्बियंस की तरफ लीड होगा। इनको श्योर नहीं है, भले ही वजह कुछ भी होगी गाइस। जैसे कि इस कार्ड में आप देख सकते हो, be open to the flow, life is always ready to pour good energy your way if you are open to being a channel not a reservoir. तो इसका मतलब ये है कि आपके पर्सन को पता है कि something positive is going to come, लेकिन उस पॉजिटिविटी के लिए पूरी तरीके से खुद को ओपन नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पर एक ब्लॉक चीज़ें होंगी, ब्लॉक्ड एनर्जीज, या फिर इनका कुछ ग्रज आपको लेकर अभी भी बनता होगा जहाँ से खुद को पूरी तरीके से कंप्लीट वे में रिलीज नहीं कर पा रहे हैं। अगर ऐसी कुछ सिचुएशन इनकी लाइफ में बन रही है तो ज़रूर यहाँ पर एक डिवाइन इंटरवेंशन होगा, यूनिवर्स इनकी लाइफ में स्टेप लेगा और फाइनली इनको एक क्लैरिटी ज़रूर मिल जाएगी कि इन्हें कहाँ बढ़ना चाहिए। ऑलराइट, तो आ, इन कार्ड्स को मैंने यहाँ पर क्लैरिफाई किया है कि ये और क्या सोचते हैं आपके बारे में। उनकी current overall energies the Hangman, Four of Cups and Ace of Swords की एनर्जीज बन रही हैं। ये जहाँ पर भी स्टक हैं guys, it is quite clear कि ये अपनी लाइफ में खुश नहीं है। मे बी इनकी कंप्लीशन आपके साथ पूरी होती है। आ, ये वो पर्सन होंगे जिनके साथ आपका ऑलरेडी कनेक्शन रह चुका होगा या फिर एक ऑलरेडी कमिटमेंट आप लोग शेयर करते थे, लेकिन ड्यू टू फ्यू रीजंस या फिर कन्फ्लिक्ट्स एंड आर्ग्यूमेंट्स आप दोनों अगर एक सेपरेशन में चले गए हो तो ये आपसे बात करना चाहते हैं। मतलब किसी पर्टिकुलर से टॉपिक को लेकर ये आपके साथ एक क्लैरिटी रखना चाहते हैं, आइदर अपने बारे में कुछ बताना चाहते हैं या फिर आपसे कुछ पूछना चाहते हैं कि आगे के फैसले लाइफ के, आप दोनों ही के लाइफ के जो भी फैसले जुड़े हुए हैं तो वहाँ पर एक हेल्दियर कम्युनिकेशन ज़रूर लगेगा। तो मे बी आपके पर्सन कम्युनिकेट करना तो चाहते हैं, लेकिन ये किसी बात को लेकर uh, रुके हुए हैं, स्टक हैं अभी भी। Maybe they are fearing of something, एक ऐसा फियर होगा इनके अंदर, लाइक पास्ट ग्रजेस को अभी भी ये पूरी तरीके से शायद रिलीज़ नहीं कर पाए होंगे। ऑलराइट, तो अब देखते हैं कि ये ऑन the heart space क्या फीलिंग्स रखते हैं आपको लेकर। जैसे कि यहाँ पर आप कार्ड्स में देख सकते हो, the high priestess, nine of wands, the hermit and the emperor. तो there is no doubt in it guys कि आपको लेकर इनका जो हायर सेल्फ है वो एक इनको पॉजिटिविटी शो करता है। भले ही like on the forefront इनको एक श्योरिटी नहीं मिलती होगी, uh, जैसे कि इनके थ्री डी लाइफ में अगर कोई और लोग भी इन्वॉल्व हैं, जब ये उनकी तरफ देखते हैं तो ये एक मोटिवेशन शायद अगर फील नहीं भी करते हैं तब भी इनका जो हायर सेल्फ है, जो इनका इनर सेल्फ है, वो इनको एक मोटिवेशन में रखता है, बनाए रखता है कि ये इस कनेक्शन पर बने रहें और इस सिचुएशन से हारे नहीं, बने रहें, डटे रहें। और जो भी ऑब्स्टिकल्स इनको सेंस हो रहे हैं, भले एक माइंड कन्फ्लिक्ट के चलते या फिर लिटरल कोई लोग हैं इनकी लाइफ में जो इनको रोकते हैं आपकी तरफ आगे बढ़ने के लिए, तो maybe they are figuring out so many things और ये प्लान कर रहे होंगे कि यहाँ पर कुछ एक्शन रखा जाए और ये अपने आप को एक लीडर की तरह सेंस कर रहे होंगे गाइस। ये चाहते हैं कि इस पर्टिकुलर सी सिचुएशन को ये लीड करें, मतलब यहाँ पर इनका इनिशिएटिव बने और ये चाहते हैं कि इनके प्लान के अकॉर्डिंग सारी चीज़ें प्रोसीड हों। तो maybe they are planning. यहाँ पर हर्मिट वाली एनर्जीज यही कहती हैं कि अगर इन्होंने आपसे एक टाइम ऑफ ले लिया है या फिर अगर ये बिल्कुल भी आपसे कम्युनिकेशन नहीं रखते हैं, बिल्कुल भी आपसे कोई बात नहीं करते हैं, काफ़ी टाइम से अगर ये खामोश हैं, तो इन सारी चीज़ों के पीछे एक रीज़न ये है गाइस कि आइदर ये अपने उन सारे पास्ट ट्रॉमास को रिलीज़ कर रहे हैं, आपके और इनके बीच में जो भी सिचुएशन ख़राब हुई थी उन सारी बातों को ये रिलीज़ करने की कोशिश कर रहे हैं। और जो अदर चीज़ें हैं, यहाँ पर जो एक और एंगल मैं सेंस कर पा रही हूँ, आपकी लाइफ में भी कुछ ऐसे लोग होंगे, इनको ऐसा लगता होगा गाइस कि आपकी लाइफ में कोई और भी लोग हैं जो आप पर एक कमांडिंग वे में बिहेव करते हैं, जैसे कि आपकी फैमिली हो गई, और अगर ये if it is about a third party situation, अगर आपकी लाइफ में कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन बनी हुई है, आप किसी दो सिचुएशन में लाइक स्ट्रगल कर रहे हो, तो इनको लगता है कि वो पर्सन या वो सिचुएशन आपके लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसलिए इनको मतलब ये चीज़ रोकती होगी कि अगर मैं यहाँ पर एक स्टेप फॉरवर्ड लेता हूँ या लेती हूँ तो क्या वो पर्सन इनकी लाइफ से टोटली हट जाएंगे या फिर वो जो सिचुएशन है वो टोटली कम्प्लीटली ख़त्म हो जाएगी? मतलब एक डाउट, एक इनर कन्फ्लिक्ट, एक कंपटीशन। इनको ऐसा लगता है कि वो लोग आपकी लाइफ में ज़्यादा प्रायोरिटी रखते हैं, उनकी बात आप पहले सुनोगे, इनको आप सेकेंड वे में प्रेफर करोगे, तो ये चीज़ भी इनको रोकती है गाइस। तो मैं जब यहाँ पर अपनी लाइफ के जितने भी ऑब्स्टिकल्स हैं उनको कॉन्कर करके आगे बढ़ता हूँ, तो क्या मुझे भी वैसा ही रेसिप्रोकेशन सामने से भी मिलेगा, या फिर इनकी लाइफ की जो जो भी प्रायोरिटीज़ हैं ये वहाँ पर बनी रहेंगी या बने रहेंगे? You know, एक कन्फ्लिक्ट। तो आपको बेटर पता होगा गाइस कि आपकी लाइफ में कौन इम्पोर्टेंट है और आपने किसको प्रायोरिटी दी है। लेकिन इनके दिमाग में ये जब बात आ रही है तो ऐसा ज़रूर कुछ हुआ होगा। तो अगर आप यहाँ पर इनको किसी वे में क्लैरिटी दे सकते हो तो जस्ट गो अहेड, इनको बस इतना बता दीजिएगा कि आपकी लाइफ में आप इन्हीं का इंतज़ार कर रहे हो और इन्हीं के लिए आप स्टिल वेट कर रहे हो और कोई आपकी लाइफ में प्रायोरिटी नहीं रखते, भले ही वो आपकी फैमिली हो या फिर कोई और सिचुएशन हो। बहुत लोगों के लिए यहाँ पर अगर फैमिली का इन्वॉल्वमेंट है, फॉर एग्जाम्पल आपकी फैमिली अगर नहीं चाहती कि इनके साथ आप एक रिलेशनशिप में आए या फिर कनेक्शन में आए, तो ज़रूर ये इसी बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे होंगे गाइस। इनकी एनर्जीज एक अथॉरिटी फिगर वाली है, मतलब इनको एक्शन लेने में टाइम नहीं लगेगा, मतलब जस्ट एक कहते हैं ना चुटकी बजाते ही ये आपकी तरफ एक स्टेप फॉरवर्ड ले सकते हैं। लेकिन क्योंकि आपकी लाइफ में कोई और लोग इन्वॉल्व होंगे, कुछ ऐसी सिचुएशन अभी भी आप लोगों के साथ अटैच्ड होंगी जहां से आपको रिलीज होना है, तो यही आपके पर्सन चाहते हैं। अगर आप इनको एक क्लैरिटी दे दें, जैसे कि एस ऑफ सोर्ड्स की भी एनर्जी इनके लिए आई थी, तो ये आपसे क्लैरिटी चाहते हैं कि आप एग्जैक्टली क्या चाहते हो इस कनेक्शन में। अगर यहाँ पर एक और मौके की बात हो रही है, एक सेकेंड चांस की जब बात हो रही है, तो क्या उस सेकेंड चांस के लिए आप कंप्लीटली रेडी हो? If your answer is yes, तो आपको इस पर्सन से एक क्लियर आइदर कम्युनिकेशन रखना पड़ेगा, अपने एंड से सारी क्लैरिटी आपको दे देनी होगी इस पर्सन की तरफ, या फिर अगर आप इनके साथ एक कम्युनिकेशन में नहीं आ सकते due to so many reasons, अगर इन्होंने आपको ब्लॉक किया है या फिर आपने इनको ब्लॉक किया है, जिस भी वजह से भी आप दोनों के बीच में कम्युनिकेशन नहीं हो पाता है, उसको हटाकर भी आपको किसी वे में इनके साथ एक क्लैरिटी में आना पड़ेगा। Just find out the way, इनसे कम्युनिकेट करने की कोशिश कीजिए। अगर आप एक जेस्चर के थ्रू बता सकते हैं तो भी सही है, या फिर इनके कोई म्यूचुअल फ्रेंड्स हैं आपके कांटेक्ट में तो उनके द्वारा आप यहाँ पर एक एक्शन रख सकते हो गाइस, क्योंकि इस पर्सन को सच में एक क्लैरिटी चाहिए आपकी तरफ से, तभी ये एक स्टेप आपकी तरफ आगे बढ़ा सकते हैं, वरना ये एक थिंकिंग मैन वाले एनर्जीज में बने हुए हैं। इनको वो क्लैरिटी कभी नहीं मिल पाएगी अनलेस एंड अनटिल आप इनसे जाकर एक कम्युनिकेशन नहीं रखते या फिर आपसे ये आकर डायरेक्टली नहीं पूछ लेते। You know what I mean. अब देखते हैं कि वेयर it is leading. जैसे कि यहाँ पर आप कार्ड्स में देख सकते हो guys, two of swords, seven of pentacles and the world. तो ज़रूर आपके पर्सन अभी भी, जैसे कि मैंने कहा, एक कंफ्यूजन में स्टक हैं, but they will try to either contact you या फिर ये इंतज़ार करेंगे कि आप इनके तरफ कोई एक्शन रखें। एनीवे uh, यहाँ पर ये साइकिल जो बना हुआ है आप लोगों के बीच में, ये एंड होने वाला है। आइदर जैसे कि यहाँ पर अगर आपने कोई एक्शन ले लिया तो ये जो सिचुएशन है वो वैसे भी एंड हो जाएगी। अगर आपके पर्सन आपसे कुछ कम्युनिकेट करते हैं तो आप इन्हें वो क्लैरिटी दे दीजिएगा ताकि ये आगे कुछ डिसीजन मेकिंग में आ सकें। ये सच में स्टक मुझे नज़र आ रहे हैं गाइस, लेकिन विद the world energies यहाँ पर कुछ शिफ्ट आप लोगों की लाइफ में आने वाला है। अगर आप दोनों ही कुछ नहीं करते यहाँ पर तो एटलीस्ट एक यूनिवर्स की तरफ से आप दोनों ही के लिए एक स्टेप लिया जाएगा एक डिवाइन इंटरवेंशन के तहत, जहाँ पर आप दोनों ही समझ पाओगे कि आपको आगे क्या करना है, इस रिलेशनशिप को किस वे में प्रोसीड करना है। ऑलराइट, तो इस सिचुएशन में यूनिवर्स की तरफ से या फिर आपके स्पिरिट गाइड की तरफ से क्या सजेशन आई है आप लोगों के लिए, जैसे कि यहाँ पर आप कार्ड में देख सकते हो, be creative, look for ways to build, grow and manifest. तो जैसे कि मैंने आपसे कहा भी गाइस कि यहाँ पर अगर आप कोई एक्शन रख सकते हो इनको क्लैरिटी देने के लिए तो जस्ट गो अहेड, क्योंकि इस पर्सन को एक क्लैरिटी चाहिए आपकी तरफ से। तो यहाँ पर आइदर आप कुछ कर सकते हो तो कीजिएगा, अगर आप कुछ नहीं कर सकते हो तो at least try to find some way, be creative here. अपनी मैनिफेस्टेशन पावर को डबल कीजिए या फिर यूनिवर्स से कोई रास्ता सीख कीजिए, uh, अपनी इंट्यूशंस को फॉलो कीजिए, अपने स्पिरिट गाइड से, एंजल से कोई रास्ता तलाश करने की कोशिश कीजिए। You know, be devotional, divine power से कनेक्ट करने की कोशिश कीजिए, प्रे कीजिए, तो ज़रूर आप लोगों के लिए रास्ता ज़रूर निकल कर आ जाएगा। यही यूनिवर्स और आपके स्पिरिट गाइड्स की भी यही सजेशन है आप लोगों के लिए। तो just follow these suggestions and guidance guys, और ज़रूर आप लोगों की लाइफ में ये जो भी साइकिल बना हुआ है ये एक एंडिंग की तरफ पहुंचने वाला है और फाइनली आप लोगों की लाइफ में एक हैप्पी बिगिनिंग स्टार्ट होगी। ऑलराइट, अगर ये शिफ्ट आप लोगों के साथ रेजोनेट कर रहा है तो ज़रूर मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा गाइज। जल्द ही अपनी अगली रीडिंग्स में मिलते हैं गाइज, तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिए। Stay positive, stay safe, God bless you all, take care, bye bye. Welcome group three. तो आपके पर्सन की एनर्जीज के लिए यहाँ पर कार्ड्स आए हैं।
Where love goes life flows. Fourth chakra archangel Raphael, door to romance. तो it's a very emotional card. मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन के हार्ट चक्रा पर एक एक्टिवेशन एनर्जीज का फ्लो हो रहा है guys. That is why they are feeling so much love for you. या फिर आप इस पर्सन के लिए वो शायद लविंग वाइब्रेशंस सेंड कर रहे होंगे और uh, ये आपके साथ एक सिंक्रोनिसिटी में खुद को सेंस कर रहे होंगे। मतलब एक हार्ट चक्रा पर जब एक्टिवेशन फ्लो फील होता है तो आप दोनों ही को वो सारी वाइब्रेशन सेंस होती हैं। तो आप दोनों का एक फाइव डी लेवल पर मुझे यहाँ पर कनेक्ट नजर आ रहा है। ये mostly divine feminine and divine masculine की एनर्जीज हो सकती हैं गाइस। यहाँ पर काफ़ी टाइम से अगर आप लोग एक सेपरेशन जोन में चल रहे हो तो मे बी आप दोनों ही एक दूसरे की तरफ कोई कांटेक्ट uh, नहीं रखना चाहते, कोई एक कन्वर्सेशन स्टार्ट नहीं करना चाहते। आप दोनों का एक कनेक्ट मुझे फाइव डी लेवल पर नज़र आ रहा है। uh, आप इस पर्सन से uh, हो सकता है टेलीपैथिकली कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हो, या फिर uh, आप इनके तरफ से वो वाइब्रेशन शायद सेंस कर रहे होंगे, मे बी इनके ड्रीम्स आपको आते होंगे, या फिर यूनिवर्सल लेवल पर कुछ साइंस एंड सिंक्रोनिसिटीज शायद आपको देखने को मिल रही होगी, इनका नाम शायद आप सुन रहे होंगे, या फिर सडनली इनका थॉट आपके थॉट्स को क्रॉस कर जाता होगा। तो कुछ ऐसी जब सेरेंडिपिटी आप देख पा रहे हो तो maybe it is the sign जहां पर आप दोनों ही एक सिंक्रोनिसिटी में शायद बने हुए हो, आप दोनों एक दूसरे की एनर्जीज के साथ मिरर कर रहे हो यहाँ पर। एंड uh, एक ब्यूटीफुल सा मैं कनेक्ट uh, देख सकती हूँ जो हार्ट चक्रा पर एक एक्टिवेशन फ्लो आप लोगों के लिए क्रिएट कर रहा है। मतलब आप दोनों ही एक दूसरे से एक लविंग वाइब्रेशंस में बने हुए हो गाइस, लेकिन कोई यहाँ पर एक एक्सप्रेशन नहीं दिखाना चाहता, ना ही फेमिनिन्स एंड ना ही मैस्कुलिन्स। आप दोनों ने ही अपने आप को गार्ड कर लिया है। जैसे कि यहाँ पर डोर टू रोमांस वाली एनर्जीज में देख सकते हो, that heart is in the cage, मतलब आपने अपने दिल को लॉक कर लिया है। Like you guys are feeling that love, लेकिन कोई यहाँ पर दिखाना नहीं चाहता। Maybe due to the circumstances, या फिर इनकी कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन होगी uh, जिसके चलते uh, आप दोनों ने कुछ डिसीजन मेकिंग कर लिया होगा एक दूसरे के साथ, आपने एक क्लैरिटी रख दी होगी कि ये रिलेशनशिप आगे नहीं बढ़ सकेगा या फिर इस रिलेशनशिप के आगे के लिए कोई चांसेस नहीं है। अगर हम एक कनेक्शन में आते हैं तो हो सकता है कोई तीसरे लोग यहाँ पर सफ़र कर सकते हैं, you know. तो मे बी आप दोनों के बीच में एक कंडीशनिंग तय हो चुकी होगी और इन्हीं सारी बातों को शायद आप भी फॉलो कर रहे होंगे। या फिर most of the other cases में ऐसा भी सिनेरियो हो सकता है गाइस कि इस पर्सन के साथ पास्ट इवेंट्स के चलते आ, कुछ कॉन्फ्लिक्ट या आर्ग्यूमेंट आप दोनों के बीच में हुआ होगा, जिसके चलते आप लोगों ने डिसाइड किया होगा कि अब हम दोनों इस कनेक्शन को आगे नहीं बढ़ा सकते, you know. तो कन्वर्सेशन जो भी हुई है, like apart from those things, apart from those wordings, आप फिर भी इस पर्सन के साथ उतना ही एक इंटेंस्ड वे में कनेक्शन सेंस कर रहे हो, तो ज़रूर ये आप लोगों की एनर्जीज हैं। तो आप देखते हैं कि आपके पर्सन की यहाँ पर करंट ओवरऑल एनर्जीज क्या कहती हैं इन कार्ड्स की क्लैरिफिकेशन के साथ। जैसे कि यहाँ पर आप कार्ड्स में देख सकते हो the Lovers, Knight of Pentacles and the Sun. तो ज़रूर गाइज यहाँ पर the lovers वाली एनर्जीज यही कहती हैं कि आप दोनों हो सकता है एक डिफरेंट कल्चर से बिलोंग करते होंगे, आप दोनों में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंसेस होंगे, लेकिन जो पैशन है आप दोनों ही का एक दूसरे की तरफ, वो ना तो कोई एक्सप्रेस कर सकता है ना ही कोई समझ सकेगा, क्योंकि ये आप दोनों ही फील कर सकते हो, आप दोनों ही सेंस कर सकते हो। आ, आप दोनों ने एक दूसरे को इस लाइफ टाइम में काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट किया है, एक एनकरेजमेंट दी है, एक एनलाइटनमेंट दी है। द सन वाली एनर्जीज यही कहती हैं कि अगर आपने एक दूसरे को ट्रिगर दिया भी है तो वो आप लोगों के हाईएस्ट गुड के तरफ बढ़ाने के लिए दिया है। अगर इस पर्सन ने आपके लाइफ में uh, एक चेंज क्रिएट किया है by giving the trigger and all, अगर इन्होंने आपको पेन दिया था पास्ट इवेंट्स में, अगर आप दोनों के बीच में कोई ऐसा कन्फ्लिक्ट या आर्ग्यूमेंट छिड़ गया था जो कि काफ़ी आप दोनों ही के लिए अगर पेनफुल रहा है, या फिर आप दोनों के बीच में जो डिसीजन मेकिंग है उस डिसीजन मेकिंग को करते समय अगर आप लोगों को एक पेनफुल ऑम्बियंस सेंस हुआ है, तो गाइज याद रखना ये आप लोगों के लिए एक ट्रिगरिंग थी जो कि आप दोनों को इन सारी चीज़ों से लाइक गुजरना ही था। मतलब यहाँ पर आप लोगों का कोई कंट्रोल नहीं था। ये जो सिचुएशनशिप आप दोनों की लाइफ में बनी हुई है, like either with the third party situation, या फिर आप दोनों के बीच में जो भी एक डिफरेंस है, जैसे कि मैं यहाँ पर देख सकती हूँ आप दोनों के आइदर एक रिलीजियस वे में हो सकता है डिफरेंसेस होंगे, एज डिफरेंस हो सकता है, काफ़ी सारे लोग बहुत ज़्यादा दूर रहते होंगे एक दूसरे से, एक डिस्टेंस भी एक डिफरेंस हो सकता है। तो जो भी ऑड्स हैं आप दोनों के बीच में, ये आप लोगों के लिए आपके लाइफ के लेसन सिखाने के लिए हो सकता है गाइस। लाइक यूनिवर्स आपको ये टीच करना चाह रहा होगा कि कुछ चीज़ें आपको ऐसी भी मिल सकती हैं जहाँ पर आपको आपका कंट्रोल नहीं हो सकता, वहाँ पर सब कुछ डेस्टाइंड वे में आप लोगों के साथ प्रोसीड होगा।
तो ये सारे लेसन्स आपको सीखने को मिले और एक ट्रिगरिंग के चलते आपने एक बेटरमेंट शायद अपनी लाइफ में सेंस किया होगा। इस पर्सन ने जब भी आपको ट्रिगर दिया है, आपने अपने एक बेटर वर्जन को ही डिस्कवर किया है। तो ये पर्सन आपके लिए एक ब्लेसिंग मैं कह सकती हूँ, ये आपके divine masculine है गाइस। तो इस पर्सन की तरफ से अगर आपको पेन भी मिलता है तो वो एक ब्लेसिंग है आपको, आप लोगों के लिए। एंड लाइकवाइज अगर आप भी इनकी तरफ एक आ, ऐसा बिहेवियर रखते हो जिसकी वजह से इनको भी एक ट्रिगरिंग मिलती है, तो वो भी इनके लिए एक ब्लेसिंग्स हैं। ये भी अपना एक बेटर वर्जन शायद डिस्कवर करते होंगे उस पेन के साथ, you know what I mean. आप देखते हैं गाइस कि थ्री डी लेवल पर इनकी फीलिंग्स आपको लेकर क्या कहती हैं। जैसे कि यहाँ पर आप कार्ड्स में देख सकते हो, nine of coins, ace of cups and seven of cups. तो इन एनर्जीज के साथ it is so clear guys कि आप अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा शायद एक्सेल कर रहे होंगे और ये जो भी पर्सन है आपके, या अगर आपको दूर से बैठकर देखते भी हैं तो इनको ये एक अंदाज़ा ज़रूर है कि maybe you are doing really great in your life और ये आपको डिस्टर्ब नहीं करना चाहते। मतलब आपको खुश देखकर इस पर्सन को जो खुशी फील होती है उसका कोई कंपैरिजन uh, ही नहीं। ये पर्सन सच में आपको खुश होता देख uh, इनको भी खुशी होती है गाइस। ये एक अनकंडीशनैलिटी आप कह सकते हो, you know. And साथ ही साथ इस पर्सन की एनर्जीज आपको लेकर काफ़ी ज़्यादा ड्रीमी, you know, एक फुल ऑफ डिज़ायर्स शायद बनी रहती है। ये आपके साथ अपना uh, एक फ्यूचर सोचते हैं। uh, मैं ऐसा कह सकती हूँ कि अगर इनकी लाइफ में कोई कार्मिक सिचुएशन है, फॉर एग्जांपल अगर ये ऑलरेडी किसी और पर्सन के साथ कमिटेड है, तो at least on a dreamy level, on a five D level ये आपके साथ एक ज़िंदगी जीते हैं, मैं ऐसा कह सकती हूँ। इनकी जो इमेजिनिंग एबिलिटी है वो आपके साथ इतनी ब्यूटीफुली कनेक्ट होती होगी गाइस के ये जो भी फील करते हैं या सेंस करते हैं वो सारी वाइब्रेशंस शायद आप तक भी पहुंचती होंगी। आप भी इनके साथ एक ड्रीमी या इमेजिनरी वर्ल्ड में बने रहते हो। तो आप दोनों का जो एक कनेक्शन है ये एक ज़्यादातर इमेजिनरी वेज पर ही शायद बनता होगा। अगर आप दोनों के बीच में कोई पैशन शेयर होता है, फॉर एग्जाम्पल अगर आप दोनों एक ही म्यूचुअल पैशन शेयर करते हो, तो वहाँ पर भी अपने पैशन को फॉलो अप रखने के लिए ये आपको एज एन इंस्पिरेशन शायद रखते होंगे, या फिर वाइस वर्सा अगर आप लोगों का कोई पैशन है तो आप भी इनको एक इंस्पिरेशन की तरह बनाकर रखते होंगे कि आप दोनों एक दूसरे के साथ उस एनर्जी कनेक्ट में बने रहना चाहते हो। मतलब एक दूसरे को आप दूर रहकर भी वो स्ट्रेंथ दे सकते हो, एक दूसरे के साथ बने रहते हो, मतलब दूर रहकर भी आप कभी दूर हुए ही नहीं, ये मैं कहना चाहती हूँ। यहाँ पर एस ऑफ कप्स की एनर्जीज यही कहती हैं गाइस कि आप दोनों की फीलिंग्स काफ़ी ज़्यादा म्यूचुअल है, एक दूसरे को लेकर बिल्कुल सेम एनर्जीज एंड वाइब्रेशंस में आप बने रहते हो।
पास्ट के जितने भी कन्फ्लिक्ट्स रहे होंगे, जितने भी आर्ग्यूमेंट्स रहे होंगे, वो सारे ग्रजेस आप दोनों ही होल्ड करके नहीं रखते हो। मतलब आप दोनों ने एक दूसरे को इतनी ब्यूटीफुली अंडरस्टैंड कर लिया होगा कि भले ही कितने ही लोग आप दोनों को डिस्ट्रैक्ट करें या फिर एक दूसरे के खिलाफ भड़काएं, तो आप लोग बिल्कुल भी उनके इन्फ्लुएंस में नहीं आते होंगे, आ, क्योंकि आप लोगों का कनेक्ट एक फाइव डी लेवल पर बना हुआ है। आप दोनों के हायर सेल्फ्स एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पर एक कनेक्ट में ऐसा देख सकती हूँ कि स्पिरिचुअल जर्नी पर आप दोनों ने ही साथ में स्टेप इन किया है और आप दोनों चलते जा रहे हो और अपनी लाइफ के उस हायर अपग्रेडेड वर्जन की तरफ बढ़ते जा रहे हो एक दूसरे की एनर्जीज के साथ, you know. तो these are the really very beautiful energy shift guys. ये जिस भी किसी की एनर्जीज हैं, आप लोग true divine feminine and divine masculines हो। आप दोनों का इस लाइफ टाइम में मिलने का मीनिंग ही यही था कि आप दोनों ही एक दूसरे को अपने अपने अपग्रेडेड वर्जन की तरफ पुश कर सकें। ऑलराइट, तो where this situation is leading, या फिर आपके पर्सन यहाँ पर अगर कोई एक्शन रख सकते हैं तो वो क्या हो सकता है। जैसे कि यहाँ पर आप कार्ड्स में देख सकते हो guys, seven of wands, the Hierophant, eight of pentacles, nine of cups and ace of pentacles. तो इन सारी एनर्जीज के साथ मैं यही कहूँगी कि इस पर्सन को एक पक्का यकीन ये होगा गाइस कि ये इस कनेक्शन में कोई एक बिगिनिंग रखना चाहेंगे, भले ही आप दोनों के बीच में एंडिंग वर्ड्स शेयर किए गए हों या फिर गुड बाय वर्ड्स शेयर किए गए हों और इस कनेक्शन का कोई फ्यूचर नहीं है, ये भी अगर आप लोगों ने डिस्कशन uh, कर लिया है, तब भी इस पर्सन को एक उम्मीद है। इनको लगता है कि ये कोई ऑर्डिनरी कनेक्शन नहीं है, यहाँ पर आ, कुछ तो आ, बात ऐसी है जो कि हमारी समझ के बाहर है और इनको एक कॉस्मिक प्लान सेंस होता है। मतलब इनको लगता है कि इस कनेक्शन में यूनिवर्स एक स्टेप ऐसा लेगा या फिर आप लोगों की डेस्टिनी आप लोगों को इस वे में प्रोसीड करेगी जहां पर आप दोनों की एक न्यू बिगिनिंग लिखी गई हो। मतलब भले ही जितने भी ऑड्स हों आपकी लाइफ में, आइदर इनकी लाइफ में कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन हो या फिर आप लोगों की लाइफ में कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन हो, जो भी आप दोनों के बीच में एक ऑब्स्टिकल है, उन सारे चीज़ों के हो, होने के बावजूद भी इनको ऐसा लगता है गाइस कि इस कनेक्शन में जान है और इस कनेक्शन में एक पोटेंशियल है कि ये ग्रो होगा और यहाँ पर एक बिगिनिंग आने वाली है, एक ब्यूटीफुल सी बिगिनिंग जो आप लोगों के म्यूचुअल डिज़ायर को फुलफिल कर सकती है। तो ये इनका मानना है और ये कोशिश भी करते होंगे गाइस अपने एंड पर अगर ये कुछ चेंजेस ला सकें इस कनेक्शन को एक नेक्स्ट लेवल पर ले जाने के लिए, तो ये ज़रूर करते होंगे, क्योंकि इनकी एनर्जीज बहुत ही ज़्यादा सॉर्टेड हैं। मे बी आपकी तरफ कुछ प्रेजेंट करना चाहते हैं, जब ये रेडी हो जाएं, मतलब maybe they are working on something, जैसे ही इनको एक कंफर्मेशन मिलती है कि yes they can give you that offer या फिर एक प्रपोजल, तब ये ज़रूर आपके तरफ आगे बढ़ेंगे और ये आप लोगों को कुछ स्टेबल वे में देना चाहते हैं। मतलब ऐसा कुछ भी ये आपके तरफ ऑफर नहीं करना चाहते जिसमें एक स्टेबिलिटी ना हो, एक फर्म फाउंडेशन ना हो, ऐसा कुछ भी आपकी तरफ प्रेजेंट नहीं करेंगे। लेकिन ये कुछ एक फर्म फाउंडेशन की ही प्लानिंग में बने हुए हैं, इनकी एनर्जी से मुझे लगता है गाइस। और जब ये रेडी होंगे पूरी तरीके से तब ये आपके तरफ हो सकता है आइदर एक कम्युनिकेशन भी रखेंगे या फिर कोई नेक्स्ट एक्शन भी रखेंगे। ऑलराइट गाइस, तो इन सारी सिचुएशंस में यूनिवर्स या फिर आपके स्पिरिट गाइड्स आपसे क्या कहना चाहते हैं, आप लोगों के लिए सजेशन या गाइडेंस क्या कहती है, जैसे कि यहाँ पर आप कार्ड में देख सकते हो, talk to us we are still listening. तो गाइज आपके स्पिरिट गाइड्स और आपके एंजल्स आपसे यही कहना चाहते हैं कि अगर आपके मन में कोई सवाल है या फिर आप कुछ जानना चाहते हो तो अपने इनर सेल्फ या हायर सेल्फ से कनेक्ट कीजिए और आपके स्पिरिट गाइड्स आपको वहाँ पर गाइड करेंगे, क्योंकि वो भी सुन रहे हैं और वो आपसे कह रहे हैं कि talk to us we are still listening. ये सुन रहे हैं, आपकी हर बात सुनी जाती है। तो आपके मन में जो भी बातें हैं, कंफ्यूजन है, डाउट्स हैं, तो आप इनसे वो सारी बातें शेयर कर सकते हो, ताकि आपको जब एक इंट्यूशन आए तो समझ लेना वो गाइडेंस इनकी तरफ से दी गई है। ऑलराइट गाइस, तो यही था आप लोगों के शिफ्ट में। अगर ये शिफ्ट आप लोगों के साथ रेजोनेट कर रहा है तो ज़रूर मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर आप मुझसे प्राइवेट सेशन सीख कर रहे हो तो मेरी दी गई कॉन्टैक्ट डिटेल्स पर आप लोग मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो गाइस। तो चलिए मिलते हैं अपनी अगली रीडिंग्स में, तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिए। Stay positive, stay safe, God bless you all, take care, bye bye.